सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं एसएससी मैथमेटिक्स में Advance Mathematics की। आप जानते हैं कुछ सीजीएल वगैरह होती है जिसमें Advance Maths आती है। ये सीसेट के पेपर में भी Advance Maths आती है। इसमें Rakesh Yadav जी के द्वारा जो लिखी गई बुक है Advance Maths की, उसके सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं इसके अलजेब्रा टॉपिक का नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए, आप देखते हैं थर्टींथ क्वेश्चन। हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप देखिए आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा। थर्टीन कह रहा है कि if x is equal to three plus two root two then the value of root x minus one upon root x is what, आपको फाइंड करनी है। यानी x का मान दिया है three plus two root two और आपको root x minus one upon root x की वैल्यू निकालनी। जरा सावधान, थोड़ा सा ज्यादा सावधान। देखो x का मान दिया है three plus two root two, plus दिया है ना, हाँ, और आपसे कह रहा है कि आप root x minus one upon root x का मान निकालो। जरा देखो ध्यान से, अगर आपने इस x का मान यहां रख दिया, गलती से भी गलती कर गए, तो एक तो ऑलरेडी इसके अंदर एक रूट है और ये इस कंप्लीट रूट के अंदर आज आने वाला है, तो भैया इसको कैलकुलेट कैसे हम करेंगे? तो मैं इस रूट को कैलकुलेट यहां पर नहीं कर सकता। एक मिनट, थोड़ा इंक शायद वही है, एक सेकंड जरा। तो हमने कहा वैल्यू रखने पर तो ये खतरनाक हो जाएगा, आप क्या करें? देखो जरा, रूट को सॉल्व करने का तरीका क्या होता है। तो आप कहेंगे भैया ऐसा है अगर रूट के अंदर स्क्वायर हो जाए तो स्क्वायर हट जाता है, रूट रूट भी हट जाता है। तो इसका मतलब ये चीज किसी चीज का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, वही पकड़ना है आपको। ठीक है, आप जानते हैं या तो ये a plus B का होल स्क्वायर लिखा है या तो a minus B का होल स्क्वायर लिखा है। चूंकि यहाँ पर प्लस लगा है तो a plus B का होल स्क्वायर कहीं लिखा हुआ है, कोई चीज का स्क्वायर है। देखो हम पकड़ेंगे कैसे इसको, हम यहां से पकड़ेंगे। देखो a plus B whole square, a square plus b square plus two a b होता है। अगर ध्यान से देखो इसको तो टू और a हो गया वन, b हो गया रूट टू, कुछ इस टाइप का ये, ये टर्म लिखा हुआ है। हम केवल आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं, कर रहे हैं कि भाई ये समझ में आपको आ रहा नहीं आ रहा। इसको क्या two into one into root two लिखा जा सकता है? तो टू ए बी, तो हमको कुछ लग रहा है कि ए वन हो गया, बी रूट टू हो गया, तो उसके पहले भी तो a square plus b square होना चाहिए था। इसका मतलब इसको हम टू का स्क्वायर टू ए बी है ना, ए आपका वन है, बी आपका रूट टू है, इसका मतलब ये आपका, अ, वन का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर क्या लिखा हुआ है, जरा इस थ्री को देखो, वन का स्क्वायर वन और रूट टू का स्क्वायर टू, तो वन प्लस टू थ्री लिखा नहीं लिखा है। अगर ध्यान से आप देखो तो ये आपको दिख रहा है कि A square plus B square plus two A B, यानी कि ये आपको रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है? आ गया आंसर। हमने क्या कहा, रूट हटाने के लिए जो ब्रह्मास्त्र है वो स्क्वायर होना चाहिए, हमने स्क्वायर में चेंज कर दिया। तो रूट एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, रूट एक्स निकलेगा, इस पे रूट चढ़ा दोगे, रूट टू प्लस वन निकलेगा, स्क्वायर हट जाएगा, तो रूट एक्स की वैल्यू तो आ गई रूट टू प्लस वन, काम खत्म। अब वन बाई रूट एक्स यहाँ निकाल लेते हैं, तो जब वन बाई रूट एक्स करेंगे तो one by root two plus one आएगा। चूंकि अपान में वैल्यू थोड़ा सा अच्छी नहीं लग रही है तो इसके कॉन्जुगेट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ऊपर आएगा रूट टू माइनस वन, नीचे A plus B A minus B A square minus B square, two minus one one, तो ये आएगा रूट टू माइनस वन। अब आपको रूट एक्स का मान भी निकल आया, वन बाई रूट एक्स का मान भी निकल आया, उठा के यहाँ रख दो। तो यहाँ जब रखेंगे तो रूट एक्स की वैल्यू क्या है, root two plus one minus इसकी वैल्यू क्या है, root two minus one, bracket खोल दो, root two plus one minus root two plus minus plus one, root two root two cut गया, टू इज योर आंसर, इसका टू आपका आंसर आएगा। तो विच पार्ट इज करेक्ट, इसका जो पार्ट करेक्ट है that is B part is correct, ठीक है। अब अगर यही रूट टू अगर यहाँ प्लस लगा होता अगले पार्ट में तो यहाँ पर ये प्लस होता तो ये आंसर ना आता, यहाँ प्लस लगा होता तो ब्रैकेट खोलते तो root two plus one plus root two minus one, one cut जाता तो आपका टू रूट टू आंसर हो जाता। तो वो तो अलग की बात, ऐसा होता तो ऐसा होता, तो जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर थर्टींथ, ठीक है। अब देखिए फोर्टीन्थ क्वेश्चन हम पढ़ते हैं, तब तक आप के सामने स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा होगा क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है p is equal to nine nine nine, nine hundred ninety nine, then find the value of cube root of p, p square plus three p plus three bracket close plus one. यदि p बराबर नौ सौ निन्यानवे तो घनमूल लिखा है, घनमूल का साइन बना हुआ है, p, p square plus three p plus three bracket बंद प्लस वन की वैल्यू निकालिए। क्वेश्चन देखने में वैल्यू बहुत बहुत बड़ी तक दिख रही है, नौ सौ निन्यानवे, उसका स्क्वायर करेंगे क्यूब करेंगे तो हालत खराब हो जाएगी, जरा समझने की कोशिश करिएगा। P का मान दिया है नौ सौ निन्यानवे, ठीक, और आपसे कह रहा है घनमूल, एक्चुअली में घनमूल ऐसे लगता है, ये ऐसे घनमूल होता है, इसका होता है एक बटे तीन पावर होती है, और ये कह रहा है निकालिए वैल्यू, P बाहर लिखा है और अंदर लिखा है p square plus three p plus three, p square plus three p plus three और प्लस वन। एक्चुअली अगर आपने गलती से p का मान रख दिया तो जरा समझिएगा भयंकरता कितनी आएगी कि आप पहले तो इसका स्क्वायर करेंगे, फिर इसमें तीन से गुणा करेंगे, फिर इसको जोड़ेंगे, फिर नौ सौ निन्यानवे से गुणा करेंगे, फिर एक प्लस करेंगे, फिर घनमूल निकालेंगे, और हालत खराब होनी संभव नहीं है, पक्का ही है। जरा ध्यान से देखो, अगर मैं इस ब्रैकेट को खोल देता हूं तो यहाँ पी क्यूब आ जाएगा, यहाँ थ्री पी स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ थ्री पी आ जाएगा, यहाँ वन आ जाएगा। जरा इसके अंदर देखिए कुछ फार्मूला दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। देखिए हमने पढ़ा है ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. ठीक, अब यहाँ तो केवल पी है, तो अगर मैं यहाँ पर ए प्लस वन का होल क्यूब कर दूं तो आएगा ए क्यूब प्लस वन का cube one plus three A square into B one है, प्लस थ्री ए आपका है, और ये आएगा। तो देखो P cube, P cube plus three P square plus three P plus one, तो क्या ये आपका अंदर पी प्लस वन का होल क्यूब नहीं लिखा हुआ है? तो जिस प्रकार से होल स्क्वायर लगने पर स्क्वायर रूट हट जाता है, वैसे होल क्यूब लगने पर क्यूब रूट हट जाता है, क्योंकि इसका मतलब ये क्या लिखा है, इस क्यूब रूट का मतलब होता है पावर वन अपान थ्री। ठीक, तो जब पावर पावर का गुणा करोगे ना तो थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो ये नहीं करना है, इसका क्यूब रूट हट जाएगा, ये पी प्लस वन लिखा है, तो nine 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 plus one यानी कि एक हज़ार आंसर हो गया। तो इसका आंसर एक हज़ार आएगा और इसका जो पार्ट सही है दैट ए पार्ट इज सही। तो दिस इज फोर्टीन्थ क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट द नेक्स्ट वीडियो। नमस्कार।